जैहिन बहुत समय से आप लोगों के कॉमेंट आ रहे थे मेल आ रहे थे कि भाया एक पीस डिपोजिटर का फॉर्म कैसे बढ़ा जाता है उस पर वीडियो पूरा डीटेल हम बना दीजिए मैंने सोजा चलिए यही करते हैं मैंने भी और आपका यह वीडियो तयार है चलिए आ जारी जांकारी में 95-95% जांकारी आपको यहीं मिल जाएगी देखना उमीद है मुझे आपको जो बोल रहा हूं वो बिल्कुल सही है आप जाए बाकी वीडियो पर मेरे देखिए उसके अलावा आपको कोई मैसेज आता है तो मुझे वर्टसप कर दीजिए अगा आपके व 10 मिल कीजिए ठीक है आपकी जांकारी शज़ा बता दिशाष मत करना है आदान मबह अगट मेसेज में आप देखते ही होंगे वह मेसेज अगर आप दूसरे को किसी को पढ़ा हो पता ही नहीं चलेगा क्योंकि मेसेज बैंक कोई भी बैंक है वह इसी तरह से भी पूरा नंबर उसमें नहीं होता तो जो मेसेज आया हो आप मुझे बेश करते हैं आपकी जांकारी पता चल जाएगी इसी पर देने केसे बरें काम केसे बरें यही है कर दूसरे सब पहले ले ले लेटे हैं यह ओ 한국 आपक के अकांट मेन जिवन में ँरूद कर चाहिए में यह उसमें सबक्राइग बहता हैằng Presidential करने का फॉम किस तरह भरते वह मैं आपको बता रहा हूं देखिए मैं आपको फॉं के ऊपर ले जलता हूं तो यह है तो यह तीनों ने वह बताई दिया चले नीची आईये इतने सारे चीज होती है इस फॉम के माध्याम से हमें करना है सिर्फ डिपोजीट के ऊपर क्लिक कर और आपका पिस बिपोजिट पहुर्स फूर्ड around कर वाना तब रहे तो decorreeing deposit को यहां पपर दीजिए हर महिने आपके account में पैसा जमा होता में व्याज में तो हर ना बढ़ने वाले को समझ में जाना बहुत ही आसान है आप लोग बड़ाई अमथ ठीक है किस्टमर आइडी नंबर लिखिए क्या होता है पूछोगे आपका बैंक की पास्बूक खोलिए आपका एकाउंट नंबर जहां लिखा हुआ है देखिए लिखा हुआ मिल गया उसके बिलकुल ऊपर कस्टमर आइडी लिखा हुआ वह नंबर है वह ल लिखिए समझे है मभर आपने सिंगल नाम से कर वाया है तो यहां पर सिंगल आपने में की करवा रहे है अधर नाम से घर दो नाम हो तो ही हो तो यहां पर jointly buy all कर दिजिए मलब दोनों आएंगे तो ही कुछ फेर बदल हो पाएगा आने वाले समय में क्लियर है आगे बढ़िए आपको करवा रहे हो ठीक है कि पैसा चाहिए पैसा आपके पैसे कड़कर सीधा आपके फीज़ दिपोजिट में चला जाएगा अब पैसे कड़के चले जाएगा लेकिन उसके लिए आपको चेक भूख भना होगा अगर चेक आपके पास नहीं है तो आपको गुलाबी शलीप आती है लाल शलीप आती है वह भरनी हो गया अगर आपको और चेक बूख है तो चेक बरिये चेक नंबर यहां लिख दीजिए कितने रुपय के फिजदी करवाना है हो यहां लीच डियो इसे साथ दिन के लिए करवाना है तो टीन सो पचास दिन के लिए तो तीन सो पचास दिन लिए अगर आपने 22 में करवाना तो खीया I लिए तो स्था जी यहाँ पर सुन न या पर लिए टी झेए सब्सक्राइब पर करना हो कि वही त smiles में अबकर पूरा इथ लिखा होता है वही तेटमेंट को यदिए कि सिप्वोजिट करवा रहे हो तो आप चाहते हो कि I kis साल के बाद payment मिल जा है वापस दिपोजिट करवाना है नहीं करवाना मुझे जो पर आप the पर टिक कर दिए ठीक है अगर आप चाहते हो कि एक साल के बाद एक साल पूरा होने के बाद जो मेरे जितने मलब या जितने समय के लिए मैं फीज डिपोजिट कर रहा हूं उतने समय के बाद अगर आप चाहते हो कि जितने समय के लिए आपने समय के लिए आपने समय के बार फिस दिपोजिट बन होकर उसका पैसा मुझे डीडी या पे ओडर में मिल जाए तो यहां पर डीडी ओडर ही टीक कर दीजिए नॉर्मली लोग रिन्यूवल ही लिखते हैं मलब हर साल अटो र पोड़ दिपोजिट करता रहे हो और एक साल्TER बाद बैंक नहीं जाते हो मालो आज साल अगले साल यह को इसी महीने की स्थारीक GET скоро उस तो ईकले 100 और कर चाहें आपका फिज दिपोजिट पूरा हो रहा हो दस तारी को आग 11 और 12 हो जाए ठीक है लेकिन अगर आप नहीं जा पाते हो उस दिन को भी कोई घबडारें की जोगत नहीं है एक महीने बाद जाए एक सल बाद जाए बैंक लोग बैंक में अधिकारी लोग बहुत खाल दखते हैं ताकि किसी के साइब समस्या फ्रतिया किसी को यार रह न रहे तो वह डिनई करते हैं फिर भी आप चाहते हो कि ऐसा ना हो तो यहां पर टीकर दीजी ऑट बता दीजिये नहीं करोगा तब भी चले का इंधिकारी फिर程 सांहें होते सभी सिद्सा एप कि हमिश्यार कहीँ हैं कि जो आपका principle amount है वो प्लस जो व्याज है दोनों के साथ रिन्नी हो जाए तो यहां पर टीक कीजिए नॉर्मली यही होता है अगर आप नहीं करेंगे तब यही वाला option क्लिक कर देते हैं अगर आप चाहते हो कि व्याज जो है मेरे अग्ले साल मेरे अकाउंट में जमा हो जाए औरổू जो मुलधने आनि एक लाएख पेडल से तो इस पर टीक कीजिए अगर आप चाहते हो डिया पेड़ार मिल जाये मेरे खाते में तो यहां सब लिखा है एग्रीमेंट पढ़ लेना कि आप करवा रहे हैं और अगर आप आड़ी करवा रहे हैं तो यहां पर ठीकर जिए नहीं तो छोड़ दीजिए कोई बात नहीं उसके बाद नीचे आई यह सब सर्ते हैं इसको पढ़ लिजिए नहीं पढ़ोगे तब भी चलेगा और यहां प दरवाना बहुत ही जरूरी है जो कि यह मैं आपको आधा मिनिट के लिए रोक रहा हूं अगर आपका पैसा कहीं भी जमाई चाहिए बैंक में पोस्ट ओफिस में इसी में इधर उधर कहीं भी पैसा जमा है तो जरूर चीजिए कि आपने नॉमिनेशन करवाया है कि नहीं न पताना जरूर है कि वह अगर में उज्जे कुछ हो जाता है तो जाना यह लेकर जाना ओर यह पैसा ले ले लिनाए यह आपकी नाम से फिस्टीबुर करवाए नहीं तो आपको जिसके नाम से करवाय है उनको उनहीं पता होगा तो फिर पैसे गए समझे तो यह सब द्यान हम फ्रेटी है यहां पूरा नम लिखे और यहां पर मामनी करवा लिख है और प्लवा घार लिख रहा है जो कर लिख थिए जो मेरा लिख रहा हो था ज़्याट दो यह के नाम भी आपको Till magari यहां पे रहे हैं और दो लिखे लिए उसके बाद यहाँ पर सीनेचर करिए हैज्जद स्ता नाम से हैं यहां पहुगा ध्यान रहे दो जगा सीनेचर हो चली है तो यहाँ फार यहां पर यह यहां उसके बार यहां पर सहर То किये और तारिख लिए जी हाँ अगर कोई अंगूठा चाप जो है अंगूठे वाला है अमल अंगूठ जिसको पढ़ना लिखना नहीं आता वह फिस्टी पोईट करना चाहता है तो भी सेम फोर्म भरा जाएगा लेकिन इस केस में उसके सामने दो विटनेस होंगे दो अगर जाइग।